बाज़ार में तो कई तरह के ब्रांड का बटर तो आसानी से मिल जाता है, लेकिन जो स्वाद और पौष्टिक तत्व घर के बटर में होता है वो कहीं नहीं मिल सकता है। इसे बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। आप मक्खन को दही और मलाई दोनों चीज़ों से बना सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं priyanka, स्वागत करती हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल priyankakirasoi में। आज मैं यहां पर malai se makkhan बनाना बताऊंगी। मक्खन को दूध के ऊपर जमी हुई malai से निकाल कर बनाया जाता है, इसलिए रोज़ाना जितना दूध आता है उसकी malai निकाल कर फ्रिज में रखते जाएं। जब आपको लगे कि इसकी malai काफ़ी है तो इसे फ्रीजर से निकालकर कम से कम छः घंटे पहले नॉर्मल तापमान पर रख दें। तो अब मैं यहाँ पर मक्खन बनाने के लिए एक गहरी पतीली लूँगी और इस ब्लेंडर का इस्तेमाल करूँगी। तो अब हम malai को पतीली में डालेंगे और एक गिलास पानी डालकर उसे ब्लेंड करेंगे। तो आप देख सकते हैं malai ने एक मिनट के अंदर अंदर मक्खन बनना शुरू कर दिया है। तो हमें इसे इसी तरह पाँच मिनट तक ब्लेंड करना है। तो आप देख सकते हैं कि malai se makkhan बनकर रेडी हो गया है और इसका मक्खन और दूध भी अलग हो चुका है। अब इस मक्खन को एक बाउल में दूध से अलग कर लें। अब जो पतीले में अलग हो रखा दूध है या पानी जो भी आप कहते हैं उसे गैस पर गर्म होने के लिए रख देंगे। तो अब आप सोच रहे होंगे कि यह दूध से क्या करने वाली है, तो मैं आपको बता दूं इस बचे हुए दूध से हम पनीर बनाएंगे। बहुत से लोग इसे पानी समझकर इसको फेंक देते हैं, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है। जब दूध में अच्छे से बॉयल आ जाए तब हम इसमें एक ढक्कन विनेगर डालेंगे। इससे हमारा दूध अच्छे से फट जाएगा। तो देखिए इसका पनीर और पानी अलग हो गया है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब यह ठंडा हो जाए तो इसे छन्नी की मदद से छान लेंगे और पनीर को बाउल में निकाल लेंगे। तो हमारा malai से पनीर भी बन गया है और जो यह पनीर का पानी है इससे हम आटा गूंद सकते हैं। इससे हमारी रोटी सॉफ्ट और टेस्टी बनती है, तो इसे भी फेंकना नहीं है। आज की वीडियो में मैंने आपको malai से पनीर और मक्खन बनाना बताया है। तो कैसे लगी आपको आज की वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।